दोस्तों डीआर एजुकेशन के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। देखिए दोस्तों NCL hemm operator के जो एडमिट कार्ड हैं वो वेबसाइट पे आ चुके हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि कल मोस्ट ऑफ कैंडिडेट्स का इशू आ रहा था कि उनके जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड नहीं हो रहे थे, लेकिन फिर इन्होंने कल शाम को सभी जो कैंडिडेट्स हैं उनके एडमिट कार्ड अपलोड कर दिए थे और मोस्ट ऑफ कैंडिडेट्स ने अपने एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर भी लिए होंगे। जिन्होंने नहीं किए हैं तो क्या करना है आपको, ये जो वेबसाइट है इसके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है। इस इंटरफेस पे आप पहुंचेंगे, उसके बाद यहाँ पे अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड और नीचे ये जो कैप्चा दिख रहा है फिल करना है और लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस निकल करके आएगा। इस पर आपको अप्लीकेंट्स डिटेल, हेल्प डेस्क और एडमिट कार्ड का ऑप्शन दिखेगा। इस पर आपको एडमिट कार्ड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर का नाम और यहाँ पे डेट एंड टाइमिंग दिख जाएगा। उसके नीचे आपको एडमिट कार्ड का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ डाउनलोड एडमिट कार्ड के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपका एडमिट कार्ड है वो आपके सामने निकल करके आ जाएगा, जैसे मैंने यहाँ पे ओपन कर रखा है। हालांकि ऊपर का जो इंटरफेस है मैंने थोड़ा सा छुपा रखा है फॉर द कैंडिडेट प्राइसी, लेकिन यहाँ पे जो जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं वो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। मोस्ट ऑफ कैंडिडेट्स होते हैं जो इन जनरल इंस्ट्रक्शंस को जो इंपॉर्टेंट होते हैं इनको नहीं पढ़ते हैं, फिर एग्जामिनेशन सेंटर पे जा करके इधर उधर घूमते रहते हैं। देखिए आपको क्या क्या चीज़ें, कौन कौन सी बातों का मुख्य ध्यान रखना है, वो चीज़ें आपको यहाँ पे बताई गई हैं। तो डियर कैंडिडेट्स, प्रिय अभ्यर्थी, आपके लिए कौन कौन सी चीज़ें हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको मुख्यतः और ध्यान दे करके पढ़िएगा। तो यहाँ पे मैंने इन सभी इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लिया, मैं आपको शॉर्ट में सारी चीज़ें बता देता हूँ। देखिए आपका जो एडमिट कार्ड है वो साथ में लेकर के आपको जाना है, जो ओरिजिनल एडमिट कार्ड है ये वाला, इसके साथ में एक फोटोकॉपी या फिर इस एडमिट कार्ड को थोड़ा सा संभाल करके सेव करके कहीं पे रखें, चाहे लैपटॉप में, कंप्यूटर में या अपने मोबाइल फ़ोन में, क्योंकि ये जो एडमिट कार्ड है ये आपका वहाँ पे जमा हो जाएगा, हैंडओवर आपको करवाना पड़ेगा जो भी आपका इन्विजिलेटर होता है उसको। उसके बाद आपका एडमिट कार्ड कहाँ ढूंढेंगे जब आप अपना रिजल्ट देखेंगे उस टाइम पे, क्योंकि रोल नंबर तो इसी में होते हैं। तो फ्यूचर रेफरेंस के लिए या तो आप इसकी एक फ़ोटोकॉपी या फिर इस एडमिट कार्ड को संभाल करके अपने पास रखिएगा, ठीक है, क्योंकि फ्यूचर में आपको दिक्कत नहीं आएगी जब भी आप अपना रिजल्ट वगैरह चेक करेंगे तो। तो एक अपना ओरिजिनल एडमिट कार्ड जो भी आप एग्जामिनेशन सेंटर में लेकर के जाएंगे, उसके साथ में दो फोटोग्राफ आपको साथ में लेकर के जानी है। एक फ़ोटो आपको इस पर चिपकानी है जहाँ पे आपका एडमिट कार्ड, ये जो एडमिट कार्ड है इसके ऊपर जहाँ पे आपको अपनी फ़ोटो दिखाई दे रही है उसके साथ में ही एक फ़ोटो आपको चिपकानी है और दो फोटो आपको साथ में लेकर के जानी है। और एक ओरिजिनल आइडेंटिटी प्रूफ, चाहे आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पे आपका ड्राइविंग लाइसेंस या फिर आपका पासपोर्ट हो, ये जो भी आइडेंटिटी प्रूफ होती हैं इसके ऊपर आपका फोटोग्राफ होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और वहीं फ़ोटो आइडेंटिटी प्रूफ आपको साथ में लेकर के जाना है, यानी वो आइडेंटिटी प्रूफ जिस पे आपका फ़ोटो लगा होता है, जैसे कि वोटर आईडी है, है ना, ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, आधार आईडी है, तो इन पे आपकी फ़ोटो लगी होती है, तो वो आइडेंटिटी प्रूफ आपको ओरिजिनल लेके जानी है, फोटोकॉपी या स्कैन कॉपी नहीं चलेगी, ये ध्यान रहे, ठीक है।
इसके बाद आपको एग्जामिनेशन सेंटर पे टाइम से पहुंच जाना है और जो आपको एडमिट कार्ड है उसके साथ में दो कलर फोटोग्राफ मैंने आपको बताई है, जो लेटेस्ट फोटोग्राफ है आपको साथ में लेकर के जानी है। इसके अलावा ये जो एडमिट कार्ड है ये आपको अपना जो रूम इन्विजिलेटर होता है या फिर एडमिनिस्ट्रेटर होता है उसको हैंडओवर करवाना पड़ेगा। तो आप फ्यूचर रेफरेंस के लिए एक एडमिट कार्ड की फोटोकॉपी साथ में रखें। पॉइंट नंबर तीन में बताया हुआ है जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है, डेट है, टाइमिंग है, वो चेंज करने का बिल्कुल भी आ, काम है वो नहीं किया जाएगा और ना ही आप कर सकते हो, चेंज नहीं कर सकते examination centre date and time. जो आपका टाइम पीरियड रहेगा एग्जामिनेशन का वो नब्बे मिनट का रहेगा, यानी डेढ़ घंटे का। कई कैंडिडेट्स को डाउट रहता है कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी, तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ध्यान रहे। There shall be no negative marking, negative marking यहाँ पे नहीं है, ठीक है। और अगर आपको जेन्युइन तरीके से मॉक टेस्ट लगाने हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको DR education official mobile application का लिंक दिया हुआ है। गूगल प्ले स्टोर से मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करो, टेस्ट सीरीज में आप जाओगे तो वहाँ पे बिल्कुल एग्जाम पैटर्न के हिसाब से आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी NCL hemm operator की, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे पॉइंट बताया गया है कि आपको एग्जामिनेशन सेंटर में टाइम से पहुँच जाना है। जो भी आपको रिपोर्टिंग टाइम बताया गया है आपके एडमिट कार्ड पे, उससे लगभग एक या डेढ़ दिन पहले, सॉरी एक डेढ़ दिन नहीं, एक या डेढ़ घंटे पहले पहुँच जाएँ। लेकिन रिपोर्टिंग टाइम का या फिर जो एग्जामिनेशन सेंटर का पता लगा लें आप एक या दो दिन पहले कि भाई कहाँ पे पड़ेगा। और एग्जामिनेशन सेंटर जब आप पहुंचेंगे उस पर गेट बंद होने से पहले आपको एंट्री करनी पड़ेगी। अगर एग्जामिनेशन सेंटर पहुंचने के बाद अगर गेट बंद हो गया उसके बाद एंट्री आपको नहीं मिलेगी, ध्यान रहे, ठीक है। तो टाइम से आपको पहुंचना है एग्जामिनेशन सेंटर पे। जब भी गेट बंद करने का जो टाइमिंग है उससे एक या डेढ़ एक या डेढ़ घंटे पहले आप वहाँ पे पहुँच जाएँ। और किन किन बातों का ध्यान रहे, देखिए आपके एडमिट कार्ड पे आपका नाम, father name, date of birth, photograph, signature, category, ये सारी चीज़ें मेंशन रहती हैं। तो ये बिल्कुल जेन्युइन होनी चाहिए जो आपकी हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें चेक होंगी, ठीक है। तो इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। जिनका चेंजमेंट हो गया है तो आप साथ में प्रूफ ले जाएं आपका टेंथ का मार्कशीट, ठीक है। जैसे मान लो date date of birth, name, father name, वो सारी उसी से ही मिला करके वो देखते हैं। इसके अलावा आप साथ में जो आप दो कलर्ड फोटोग्राफ लेकर के जा रहे हैं उसके साथ में एक बॉल पॉइंट पेन भी साथ में लेकर के जाएं। अगर आपको आ, पानी की बोतल लेके जानी है तो वो ट्रांसपेरेंट ही लेकर के जाएं, कलर्ड जो हैं वो पानी की बोतल वहाँ पे नहीं चलेंगी। तो जो मैंने आपको बताया यहाँ पे दो कलर्ड फोटोग्राफ, उसके साथ में बॉल पॉइंट पेन आप साथ में लेकर के जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे आपको जो पेन है वो उपलब्ध नहीं करवाया जाएगा। तो यहाँ पे चौदह नंबर पॉइंट आप देख सकते हैं कि अभ्यर्थियों को परीक्षा के लिए अपने जो पेन है वो स्वयं लाना होगा। परीक्षा केंद्रों पर कोई भी पेन उपलब्ध वो नहीं करवाया जाएगा। इसके साथ में कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट आपको साथ में नहीं लेकर के जाना है, जैसे माइक्रोफोन हुआ, ईयरफोन, हार्ड डिस्क वगैरह, पेन ड्राइव वगैरह, वो साथ में लेकर के नहीं जाना है। कोई भी इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल वॉच होती हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, कैलकुलेटर वगैरह है, वो साथ में लेकर के नहीं जाना है क्योंकि अलाउ नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो मैंने आपको कौन कौन सी मुख्यतः बातें बताई हैं, बाकी जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपको सारी वहाँ पे भी बता दी जाएंगी। जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं। ठीक है, अब कौन कौन सी जो चीज़ें हैं वो आपको ध्यान रखनी दोबारा से। देखिए, एक तो आपका ओरिजिनल एडमिट कार्ड, उसकी एक फ़ोटोकॉपी आप साथ में रख लें या फिर इस डिजिटल एडमिट कार्ड को सुरक्षित रख लें अपने पास सेव करके, चाहे लैपटॉप में, कंप्यूटर में, मेल पे, कहीं पे भी आप इसको सेव करके रखें, क्योंकि इन फ्यूचर आपको ये काम आएगा। ठीक है, क्योंकि रोल नंबर इसमें दिया हुआ है आपका, मान लो फ्यूचर में रिजल्ट आया तो आप कहाँ पे देखते घूमोगे, क्या आपको पता चलेगा कि कहाँ मेरा रोल नंबर है, कौन सा मेरा रोल नंबर है। ठीक है, तो एक तो आपका ओरिजिनल एडमिट कार्ड, फोटोकॉपी आपको घर पे रख लेनी है। ओरिजिनल एडमिट कार्ड, उसके साथ में एक फ़ोटो उसके ऊपर चिपकानी है, जो आपकी फ़ोटो का ब्लैंक यानी एक खाली स्थान दिया हुआ है उस पर आपको चिपकानी है फ़ोटो। ठीक है, जहाँ पे आपकी एडमिट कार्ड में फ़ोटो ऑलरेडी दे रखी है ना, उसके साथ में ही लेफ्ट हैंड साइड में एक स्पेस दिया हुआ है, उस पर आपको फ़ोटो चिपकानी है। दो कलर्ड फोटोग्राफ जो लेटेस्ट हों वो आपको साथ में लेकर के जानी है। एक आइडेंटिटी प्रूफ, आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, वोटर आईडी हो, पासपोर्ट हो, जिस पे आपकी फ़ोटो होती है, वो आइडेंटिटी प्रूफ ओरिजिनल लेके जाना है, फोटोकॉपी नहीं चलेगी, ये ध्यान रहे। ठीक है, और एक ball point pen, ball point होता है, एक तो जेल पेन होता है, एक बॉल पॉइंट पेन, ठीक है, सिक्के वाला, वो साथ में लेकर के जाना है, ये ध्यान रहे आपको। ठीक है, इसके अलावा कैंडिडेट्स अगर पानी की बोतल वगैरह लेके जाएंगे तो अगर वो ट्रांसपेरेंट है तो ही अलाउ करेंगे, नहीं तो बोतल वहाँ पे अलाउ नहीं करेंगे, ये ध्यान रहे। तो ये आपकी जनरल इंस्ट्रक्शंस थी जो आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जनरल इंस्ट्रक्शंस दोबारा से भी आप पढ़ लेना, कोई मेरे से पॉइंट छूट गया हो तो आपका कवर है वो हो जाएगा। ठीक है, मेरा काम था आपको बताने का, समझाने का कौन कौन सी चीज़ें आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आपका रिजल्ट जारी होगा उस टाइम पे आप लोग इतने उतावले हो जाओगे, फिर बार बार पूछोगे सर हमारे रोल नंबर कैसे पता करें हम, तो उस टाइम पे आपके रोल नंबर फिर शो नहीं होंगे आपके डैशबोर्ड पे, ध्यान रहे। ठीक है, तो यही इन्फॉर्मेशन देनी थी आप सभी को। मॉक टेस्ट अगर आपको लगाने हैं तो DR Education Official mobile application पे जाकर के लगा सकते हैं। टेस्ट सीरीज में वहाँ पे आपको 21 तारीख से लेकर के, यानी आज से लेकर के और 30 तारीख तक 10 मॉक टेस्ट मिलेंगे आपको डेली सुबह 11 बजे। जैसे आज का सुबह 11 बजे मॉक टेस्ट है वो लाइव हो जाएगा, ये ध्यान रहे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी लेटेस्ट अपडेशन या इन्फॉर्मेशन के साथ में। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.